ग्लासिक एजुकेशन यूटूब चनल गे तम गेला स्वागता नानु डॉक्टर आर्वी चिटकुपी ग्लासिक केस एजुकेशन यूटूब चनल गेला स्वागता नानु डॉक्टर आर्वाड दल्ली इत्यास विशेवन्नु बोधस्ताई दिनु विद्ध्यार्थिगले केपी एस्सी अदो प्रिलिम्स आगिर बोधू मेंस आगिर बोधू मुख्य विशेयन्दरेवन्द वास वास्तु शिल्पवागिदे भारत दल्ली बेलदंत वास्तु शिल्पवागिदे भारत दल्ली बेलदंत वास्तु शिल्पवादू बाउद्ध वास्तु शिल्पवागिर बोधू हिंदू वास्तु शिल्पवागिर बोधू आत्वा मुस्लिम वास्तु शिल्पवागिर इगागले नन्न हिंदीन वीडियोगलली बौद्ध वास्थो शिल्पा, हिंदू वास्थो शिल्पा द बग्ये साकस्टु विशेवन्न चर्च माड़िद्धिनी, इंदू मुस्लिम वास्थो शिल्पा द बग्ये विशेवन्न तेगत कोल्ता आईदिनी, अधरल्लु दक्ष हादनाकने शत्मान देंद दक्षिन भारत दले मुस्लिम संस्कृते बेलद बंदतु। So from the 14th century we notice the growth of the Islamic culture. अदो नाव नोड़ते वाले बहमनी मंतन स्तापने आद नंतर हदमूरूरा नलुवत्योड कृस्त शक बहमनी मंतन स्तापने आईतु। बहमनी मंतन देंद दक्षिन दले मुस्लिम संस्कृते बेलियेत। मुस्लिम अले आडल्त वेवस्ते बंदतु। धर्म प्रचार वाईतु। आवर उडुपगलन परचेसलादु। अदे रित्यागे भाशे आदन्त अरेबिक मत्तु परश्यन इले बेलसलादु। नंतर बंदनता उर्दु भाशे कोड़ा बेले इतु। हागे वास्तु शिल्प कोड़ा दक्षिन भारत दले हदनाकने शत्मान दिन्द बेलदु। फ्रम फोर्टींथ संचुरी दा इस्लामिक अर्टिटेक्चर डवलपड इन साउथ इंटिया। आदरे भारत दले मुस्लिम वास्तु शिल्प इदो प्रारम वागे दो हदुमूर्ने शत्मान दा प्रारम बदेंद। फ्रम बिगनिंग अफ थी थर्टींथ संचुरी अल्ली गुलामी संथती येन स्तापने आइतु। अल्यडlining मुस्लिम वास्तु शिल्प इवंद। बद्द मुस्लिम अर्चित्ट्ट्चर रगाणी clerk देहली एन्नो नावो भारत द मुस्लिम वास्तु शिल्पद त्वट्टीलू अन् थेड़ी करीबोद येक अंदरे मुदलिगे अल्ली प्रारम वायतो आदरे अधिय नाव दक्षिनक्य बंदरे If you come to the south दक्षिन दल्ली नाव गमने सेदरे अधिय नाव कने शत्मान द प्रारम वदली अधिय नाव नूर अन्नोंदरली 1311 मलिक कफुर अवन तन्न दंडे यात्रेन मुगिसिद नंतर पांडेर मेले विजय साधिसिद नंतर रामेश्वरम दल्ली वंद जामा मसीदियन कट्सिदू जामा मौस्केट रामेश्वरम अधू दक्षन भारत द मोदल मसीदियागिदे आदरे मुंदे वास्तु शिल्प बेलियलीला अर्किटेक्चर डिडनोट डेबलम 1389 क्रिस्त शकदली बहमनी मन्तने येन स्तापने आयत्तो मुस्लिम वास्तु शिल्प बेलियलु प्रारंब ऋएतु रही अजिदे बहमनीयर्यन मुदलेगे आळिदो गुल्बर्गाद अली गुल्बर्गा वन्न्नोगło एकक अय गदन कलभूर्गी अन्थेटी करिता सहे कल्बुर्गी अन्नु दक्षिन भारत द मुस्लिम वास्तोशिल्पद त्वट्टिलो अन्थेडिकरिया बोदू दा क्रेडल अव साउथ इंडियन मुस्लिम आर्किटेक्ट्चर गुल्बुर्गा और कल्बुर्गी अल्ली दा वास्तोशिल्पद बेढ़ेतु सो देर फ्रॉम् दा मुस्लिम आर्किटेक्ट्चर डेवलबुर्गा यावस्तोशिल्पद नम्म दक्षिन भारत दल्ली मुस्लिम वास्तोशिल्पद अधर क्यलु वैशिष्टगली नागिदू अधन नोडिधन अंतर बरु अंतक्यलु मुख्या स्मार्क गळिया आवागिवे आउनन नोडिकोड़ों the characteristic of the Islamic architecture मुस्लिम वास्तोशिल्पद लक्षन गळिया नागिवे इदन नीव नोडिधने स्मार्क गळ मेल भागदली नाओ गुम्मट्टगलन नोडिधिवे अंतरे हिंदे नम भारत गळिद्धन वास्तोशिल्पद लक्यंत इदों सल्प भिन्न वागिद्धो हाग अधरे एन वैशिष्टगली दो what were the characteristics of this architecture which was different to that of the architecture which prevailed already in India so what we see first is the construction of the dooms on the monuments स्मार्क गळ मेल भागदली गुम्मट्टगलन कट्सुवाद। हागे, कमानगल, the arches, the entrance and the windows were made in the form of an arch कमानगल निर्मान, प्रवेश द्वार आगिर बोदु, किडिकेगल आगिर बोदु, कमान आकारदली इले, निर्मान, so the use of the arches यत्तरवाद कट्टे मेले स्मार्क गळ निर्मान, the monument was built on a high platform यत्तरवाद कट्टे मेले आगना कट्टिसराइत्तो, the high platform is used हागे, स्मारक द पक्कदल्ली नाव नोड़त्तिवे, यत्तरवाद मिनारगलू, the high minars at the side of the monument स्मारक द पक्कदल्ली मिनारगलन नाव नोड़तिवे, स्मारक द यदुरगडे, उद्ध्यानगलन बेलसलादू, the growing of the gardens in front of the monuments स्मारक द यदुरगे, उद्ध्यानगलन बेलसलागिदू, calligraphy बरहगलन नो क्यत्तलागिदू, the calligraphy writings were engraved on the monument, so most of the carvings are the Quranic verses, अल्ली क्यत्तलादंता बरहगले निवे, Quran द श्लोकगलागिवे, they are Quranic verses, calligraphy यंद्रे, कलात्मक वागी, so it is artistic, so artistic writing is called as calligraphy, so artistic writing engravings are there on the monument, so calligraphy writings, मत्तु याव प्रकारद स्मारक गळन नोड़्थिवी, Masidhi, Gori, Armane, Kote, मत्तु नगरगलू, so what are the types of the monuments, mosque, tomb, palace, fort and the cities, युँ प्रकारगलू, स्मारकगल बरोंता प्रकारगलू, हागे, इन्नोंदु वैशिष्टांदरे, मुस्लिमुरद इदन्नाव गमनिसिदरे, इदनननी उत्तरभरत दल्ली कुड़ा नोड़बोदू, you can see it in the North India also, राजधानियल्य स्मारकगल निर्मान, monuments at the capital, construction was in the capital, राजधानियल्य हेच्चिन आवर स्मारकगल नोड़बोदू, उधारनेगे, देली यल्ली नोड़बोदू, आतो अग्रादल्ली नोड़बोदू, most of the monuments are there, हांगे, नम दक्षिनदल्ली कूड़ा निवु नोड़िदरे, मोदलिगे, स्मारकगल निर्मान वागिद्धो, आवर राजधानियल्य हेच्चिन स्मारकगल, most of the monuments are here in the capital and its surrounding places, अधिके, इदोंद विशेष्थन आत्वा इदोंद लक्षना थेळबोदू मुस्लिमर अले, स्मारकगलन राजधानियल्य निर्मिसुवादू, इदो, अल्ये बरुवांता, मुस्लिम वास्थुषिल्पद वैशिष्टगलागिवे, इस आए था क्यारेक्टर स्टिक्स अव् था मुस्लिम आर्किटेक्च्च्च्च्च्र, आथो, उत्तरवागिर भोदू, दक्षिन वागिर भोदू, North or South So the Islamic architecture Which had its birth We can say in South India From the Bahmanis Bahmaniyar कालदिन्द Dakshina Bharata दली Muslim Vastu Shilpa इदो बेलदोत हागादरे मोदलिगे आवर निर्मिस दंता स्मार्कगले निदो आव यल्लावू Gulburga दली वे The early monuments of the Bahmanis Are located at Gulburga Gulburga दली याकेंदरे आदो आवर राजधानी आगित It was the capital 1347 Krista Shakadalli Hasan Gangu Bahmaniyar 1347 Hasan Gangu founded the Bahmaniyar dynasty And he became the first Sultan Under the name Alauddin Hasan Bahman Shah Alauddin Hasan Bahman Shah इले होसहेसर निंदावन राज्यभारवन प्रारमाडिदा अत्वादर मोदलने Sultan आगित बुनदे नाव नूड़ठेवि अले cream Graphene 646 अत्यांत स्रेष्ट अरसरले 1 Перв Однако twenty far They are the Bitte the greatest ruler of the Bahamanis हागादरे गुल्बुर्गा दली नाव नूरती हादनाक नूरा यंबत ताइधर वरिगो so we've noticed particularly the Bahamanis were very powerful in Gulburga and Bidar region till 1485 हादनाक नूरा यंबत ताइधर वरिगो और बलिष्टर आगिदर so by 1526 the rule ended but till 1485 they were very powerful Gulburga and Bidar were their main centers so we notice most of the monuments at these two places हागादरे गुल्बुर्गा दली प्रारमदली आवर कट्सिद्धू Gulburga आथवा कल्बुर्गेली कल्बुरिगेली बरुवांत आवर प्रधान स्मार्कगली आवाओ आवन नावनोड़ोन so we'll try to understand the important monuments at Gulburga वंदने मुहमध शहा अलावदीन हसन भामन शान उत्तराधिकारी आगे बंदनता वंदने मुहमध शहा वंदने मुहमध शहानन भामनियर इतिहासदले शिस्तिन सुल्टानान थलिकरितार he has been called as a disciplined sultan in the history of the Bahamanis वंदने मुहमध शहा आवन कालदले निर्मान वादंता Gulburga कोटे the fort of Gulburga Gulburga कोटे आवन कालदले निर्मेसलाईतो so the capital for defensive purpose the fort was built राजदानिय सुरक्षतेगागी इस कोटे निर्मेसलाईतो वंदने मुहमध शहान कालदले कोटे वलभागदले inside the fort वलभागदले नावनोड़तिवे जामा मसीधियन कट्सेदो वंदने मुहमध शहा to be the exact date is there 1368 1360 एंटरली इस मसीधि निर्मान वागित। 1368 the monument was built 1360 एंटरली इस निर्मान वागित। now this mosque इस मसीधियन इदे इदर था विशेशित अनना निमेंगे गोत्तिरबेको you must know the here the characteristic of this mosque this mosque is built on the model of the Cordova Mosque of Spain Spain the Cordova Mosque of the mosque माधरय मेले इस मसीधियन निर्बेसलागिदे Gulburga the Jama Mosque and very interesting is at the top what you are going to see the dooms इले संसन्न गुम्मटगलन ओड़त रिये नाक इले ब्रहत्वाद अन्त गुम्मटगलन ओड़त वीदू यत्तरवाद गुमटब what to स्मार्कद मेल भागदले इरुवंता संके गुम्मटगलन संके 63 आगिदे 63 dooms are there at the top 63 गुम्मटगले इरुवंता वसीधि इदो नावनूड़ गुल्बुर्गा दले वंद मुख्यवाद अन्त अस्तनवागिदे अवरा शिल्फके इंदर वागित buddy गुल्बुर्गा इदो अन्त मुख्यय नावनूस्मार्का वागिदे इत 메नूझ्य verdict इसे इसे दिघुवाद अन्त मुख्यामंट दले निर्वाण वागिदे इदो जामन मसीदे व३लब्भागतली This is the most important monument of the Bahamanis. वंदने मुहम्मध शान कालदले निर्मान वागित। इदो जामा मसीदे वलभागदले, inside the Jama Mosque. So the supportive is through the arches. You can see the beautiful arches. वाल सुंदर वागि कमानगल निर्मान, इदो स्मारकक्के अडियागित। This is the base for the monument. So you can see the beautiful arches are there. वाल सुंदर वागि क्यत्तला अधन्ता कमानगल जामा मसीदे वलभागदले नावनोड़्धिविद। This is the Darga of Kvajabandha Nawas. Kvajabandha Nawas अवर Darga आगित। So Darga are the tombs of the Sufi saints. Sufi संतर समाधिकलिगे Darga अन्थेलतर. Sufi चलवली भारत दली ब्यलदद्दू हन्यरने शत्मान दली Kvajabandha Nawas Chisthi अधना प्रारंब माडिद्दू. So this Sufi movement was started by Kvajabandha Nawas Chisthi Sufi चलवली ब्यल्सित। The Sufi movement was spread in South India by Kvajabandha Nawas. Kvajabandha Nawas Dakshanagali ब्यल्सित। Popularly he was called as Kvajabandha Nawas. Aवरन Kvajabandha Nawas अधना थेलकरिता हैद। Kvajabandha Nawas अवर Darga आगिता हैद। This is the Darga of Kvajabandha Nawas. Lags of, here the devotees visit this, not only the Muslims, the Hindus also visit this place to fulfill their, mainly the wishes. The Hindus also visit this place to fulfill their, mainly the wishes. Kvajabandha Nawas अवर दर्का. Hindus also visit this place to fulfill their, mainly the wishes. Sufi संथरली इदों वैशिष्टेन थेला बोद। Hindu, Muslims, बेरे-बेरे धर्मद जनरों कुड़ा आदर्गा के भेते हैद। So this is one of the, here a religious place in Gulburga, belonging to the Bahamani period. Bahamani अर कालतेंदा, बंधनता, वंदो धार्मिक अस्थळा न थेलबोद। Gulburga दल्नी. Next we have the Shahabazaar Mosque. मुंदे निर्मानवादंता, Shahabazaar Masidhi. इदो हुर नोटवागिदे, वलगड़ इरीत्यागि निवो, अले मसीधियन नोडबोद। This is the inside portion, this is exterior portion. हुरगड़ इदो प्रवेशा आदनांत्र, वलगड़ निवो, आ मसीधियन नोडबोद। This is what you notice, दे Shahabazaar Mosque. Shahabazaar Masidhi नाविले, Gulburga दले नोडबोद। This is another mosque what we have got. This is Hasan Gangu tomb, Hasan Gangu ना गोरी आगिदे, Hasan Gangu ना गोरी आगिदे. Hasan Gangu, as I told you, he was the founder of the Bahmani dynasty. Bahmani मंतन अधा स्थापक, अलावदीन Hasan Bahaman शायन था, थासर निंदा रज्य भार माडिद। This is the tomb of Hasan Gangu, Gulburga दले बरु आगिदे. Again, this is the tomb of Muhammad Shah the first, वंदने Muhammad Shah ना गोरी आगिदे. The tomb of Muhammad Shah the first, वंदने Muhammad Shah ना गोरी. अलावदीन Hasan Bahaman Shah तो, Hasan Gangu ना उत्तराधी कारी आगिदे आगिदे. शिस्तिन द्वरें थेड़ करिसकोंडनांता, सुल्तान आगिदे नू, आउन समाधिय आगिदे. This is the tomb of Muhammad Shah the first. Then, this is one interesting monument we have got. Haft, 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 Haft of the Bahamani Sultan, उट्ट योळु बहमनी Sultan अर गोरिगली बेल, there are, mainly, here are seven tombs of the Bahamani Sultan's, उट्ट योळु गोरिगली बर्ताव, आधिक्या हफ्त गुम्मद्ध अथ्वा साथ गुम्मद्ध अंथले करितारे, इधरली बाल प्रमुख्वागी बरुवांता गोरिएंदरे, the tomb of Tazuddin Firoz, इए मंतन अधा स्रेष्ट सुल्थानाद, बहमनी मंतन अधा स्रेष्ट सुल्थानाद अंता फिरोजन गोरि, इदुन, इले, हफ्त गुम्मद्ध अवरनदले बरुवांता प्रसिद्ध स्मार्क वागिदे, this is the most imposing monument in the हफ्त गुम्मद्ध complex, so this is the tomb of, here Tazuddin Firoz, who ruled from 1397 to 1422, अवन कालदले नावन ओड़तिवि, बहमनी अरु, उन्नत स्थानदले इद्दरु, साकष्ट बेलवनिके आगिद्ध्थ।, अधे समयदले फिरोज, समकालिन मंतन वाधन ता विजे नगरद मेले कोड़ा विजे शाधिसे, साकष्ट जनप्रेते न पड़द कोड़ि खोन अधिके आउननो स्रेष्ट दोरे यंथेले इले गुर्तिसल आगिदे इस मेनली द टूम आउना समाधी आगिदे ताजुदीन फिरोजना समाधी and the last one here कोनेदागी बरोदो अले ताजुदीन फिरोज कट्से दंता नगर आइदो this is a city built on the banks of river Bhima, Bhima नदे दंडे मेले आउना कट्से दो, अधिके फिरोजा बाद अन्थेले करिया लागिदे, आदर इगला हाल बिदे, there is a today it is in a ruined state, फिरोजा बाद, ताजुदीन फिरोज, आउना कट्से दंता नगर आइदो, so this was actually a practice which was followed in North India, उत्तर भारत दले, लेकांदर बहमनियर नाव नोड़ती वी मोदलिगे, सुल्टानर वंद अले नगरवन्न निर्वस्ता इदो, they got constructed a city, to mark their, your accession, तम्म अधिकार वन्न तगेद कोणना नेनिपिगागी वन्द नगर कट्सेता है, उदारनेगे गियासुदीन तुगलक, आउना तुगलका बाद यंब नगर कट्सेता, देलिया हुरवलेली बर्तते, हंगे, मोहमद बीन तुगलक, जहापना बादन थेलि कट्सेता, बुंदे, फिरोशा तुगलका नो फिरोजा बादन थेलिया हुरवलेली, तुगलका नो फिरोजा बादन थेलिया हुरवलेली, तुगलका बादन थेलिया हुरवलेली, गुल्बर्गा वन्नो नावं दक्षिन भारत द मुस्लिम वास्थुशिल्पद तुट्टिलू अन्थेलि करिया बोदू। मुन्दे 1420 नाकरली बहमनियरो तम्म राज्यदानियनु बीदर के वर्गावने माडिदू। बीदर दली केलो स्मार्कगल बर्तावे आवर कालद्दू। आवर मुन्दे मुस्लिम वास्तुशिल्पवन बेलसेगों दे एर कंटीवड द एक्रेज्म तुट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्टेश अधरल्लू बाला प्रमुख वागिना उनोड़तेवी नम्या करनाटका दली आले दंथा आदिल्शायर। अधिल्शाई और विजापूर एक्षिन भारत दल्य मुस्लिम वास्तु शिल्पदा सुवरन युग एंद्रे अधो भीजापूर द आधिल्शाई दागिदारे आ विशेया बिजापूरदली बर्वांता स्मार्क गळिये नागिवे आधिल शहर प्रमुक्क अरसरे आरागी दर्यादिक्य प्रोच्साहा कोट्टोरू इविशेवन्नु नन्न मुंदिन वीडियो दल्ली नानु विशेवन्न चर्च माड़तेनी अल्ली वरिगु क्लासिक एजुकेशन यूटूब चन्नललनों तावो नोड़ता एरी यल्लरिगो नमस्कार